अज जो गाये आपको दिखा रहा हूँ इसका सवाव बड़ा ही ठंडा है ऐसे ठंडे सील सवाव की गाये हम साधारन किसान पशुपालकों के घर पर पालने के लिए उप्यूत रहती है पर इस गाये के अंदर और भी खाशेते हैं जो इस वीडियो में आप जान पाएंगे य गाये रेड सिंदी है रेड सिंदी लाल सिंदी ये गाये दुरलब है इस समय इनकी नसलों में काफी कम संख्या में ही गाये देखने को मिल रही है बहुती रेर ही रेड सिंदी नसल की अच्छी देशी गाये देखने को मिल रही है आज मैं आपको ऐसी शांदार बोडी स्ट हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इसे सबस्क्राइब जरू से कर ले साथी साथ नजदीक दिये गए बेल आकटन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको रेगुलर और सबसे पहले मिले चलिए शुरू करते हैं यह लाल सिंदी नसल की गाये जो बहुतायत में देखने को नहीं मिलती हैं बहुती रेर ऐसी गाये देखने को मिलेंगी इस गाये के अंदर सुदता सो परतिशत तक देखने को आप महसूस कर सकते हैं यह शांदार कदकाठी की गाये नाभी का शेप आप देख पा रहे हैं हूब हूब कंप्लीट रेड सिंदी नसल की गाये का है और गलकंबल जालनुमा काफी बारी है सींग कर्व लिये वे माथा शेपड और साथी बड़े साइज का हम पुट्टे की चोड़ाई और पुट सेकिंड लेक्टेशन में अपने दूसरे ब्यांत के अंदर है और ब्याने में से अभी लगबग एक मेने के आसपा सेश बचावा है काफी अच्छी दूद छमता भी हमें इस गाये की बताई गई है 15 लीटर से लेकर 16 लीटर तक की इस ब्यांत के अंदर उमीद की जा रही ह पहले ब्यांत के अंदर इस गाये ने 14 लीटर दूद दिया है और 14 लीटर जिस गाये ने दूद पहले ब्यांत में दिया हो उससे 15-16 लीटर दूद छमता की अपेक्षा करना काफी जायज माना जाता है एक अच्छी परवरिश से गाये काफी शांदा दूद छमता की थाब विलेज कमीनपुरा डिश्टिक स्रीगंगानगर राजस्थान के रहने वाले हैं सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं इनका मोबाइल नमबर है डबल नाइल 28626656 इन मोबाइल नमबर पर संपरक करके गाय के बारे में पूरी जानकारी ली जा सकती है खुद यहां उपस्तितों और अच्छे तरीके से गाय को देख परक कर खरीदें साथी आप इसकी प्रेगननसी भी चेक करवा सकते हैं आप यहां आकर गाय की प्रेगननसी चेक करवाएं गाय का सवभाव और गाय के बारे में जो अन्य जानकारी हैं वह भी आप इनसे जा सकता है आपको यह गाय कैसी लगी हमें कमेंट जरूर से करकर बताईएगा धन्यवाद दोस्तों